आप सभी नए दर्शकों का स्वागत है। इस चैनल पर बने रहने के लिए शुक्रिया। आइए चलकर जानें BIBCL के बारे में। और हमने जब इसकी recomendation दी थी तो ये चौदह रुपए पच्चीस पैसे चल रहा था और अभी ये बाईस रुपए पर अपर सर्किट पे बंद है। जी हाँ, whopping 55% increase only in 11 business days. जी हाँ, सिर्फ 11 दिनों में 55% रिटर्न। अब आगे क्या सलाह होगी, आइए विस्तार में जानें इसके बारे में इस चैनल पर। सबसे पहले हम आपको Breaking News देते हैं जिसकी वजह से ये शेयर बहुत चर्चा में है। आपको शायद पता ही होगा, bharat Biotech जो इंडिया की एक बहुत ही इनोवेटिव कंपनी है ड्रग मैन्युफैक्चरिंग के लिए, उसने COVAXIN का फर्स्ट ह्यूमन ट्रायल के लिए अप्रूवल मिल गया था। तो इसके चलते हुए bharat Biotech की बहुत डिमांड हो गई, हो जाएगी क्योंकि वो COVAXIN चल जाएगी। आपको शायद पता हो कि रशिया ने ऑलरेडी एक वैक्सीन को डेवलप कर दिया है जिसका ह्यूमन ट्रायल कंप्लीट भी हो चुका है। जी हाँ, एक्सेप्शन लेवल पर उन्होंने उसको ह्यूमन ट्रायल को कंप्लीट भी कर दिया है। तो ये खुशखबरी है सबके लिए कि COVAXIN एक दवाई जो बन चुकी है ऑलरेडी रशिया में इसका उत्पादन शुरू हो गया है। जी हाँ, ये भारत की सबसे पहली मेडिसिन होगी जो डेवलप की गई है bharat Biotech द्वारा। थोड़ा bharat Biotech के बारे में हम बता दें और BIBCL के बारे में भी हम जरा इसमें भी बात करेंगे आपके साथ में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं bharat Biotech के लिए। जी हाँ, bharat Biotech, दोस्तों वीडियो पसंद आया तो एक बार जरूर लाइक कीजिएगा। Bharat Biotech जो है वो इंडिया की one of the most innovative drug company है जिसने 3 बिलियन से ज्यादा वैक्सीन्स ग्लोबली सप्लाई की है। तो ना कि सिर्फ इंडिया में बल्कि पूरे विश्व में ये अपनी दवाइयों को प्रदान करते हैं। जी हाँ, आप बने रहिए हमारे चैनल पर, हम आपकी ये सारी खबरें एक्सक्लूसिवली आपको अपने चैनल पर देते हैं। क्या ये स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड कंपनी है? जी नहीं, bharat Biotech ना तो एनएससी पर और ना ही बीएसई पर लिस्टेड है। तो हम क्या कर सकते हैं? इसका ऑल्टरनेटिव था उस टाइम पे जब हमने रिकमेंड किया था Bharat immunological and biological corporation BIBCL। जी हाँ, जब हमने इसको रिकमेंड किया था ये चौदह रुपए पच्चीस पैसे पे चल रहा था। इसकी वैल्यूएशन करीब करीब चौहत्तर रुपए के आसपास, चौहत्तर हजार, चौहत्तर करोड़ के आसपास इसकी वैल्यूएशन है। तो कोई ज्यादा बड़ी कंपनी नहीं है, छोटी कंपनी है, गवर्नमेंट की पीएसयू है और इसका मार्केट लॉट एक है। आप चाहें तो सिर्फ एक शेयर भी खरीद सकते हैं। अब इसके बारे में बात किया जाए तो गवर्नमेंट की अंडरटेकिंग यूनिट है और इसके चलते हुए इसमें गवर्नमेंट की काफी अच्छी इच्छेदार हिस्सेदारी रहेगी। आगे कोई भी फ्यूचर गवर्नमेंट का सप्लाई चलेगी, ड्रग चलेगी, पोलियो वैक्सीन चलेगी, तो उसके चलते हुए इसकी अच्छी डिमांड है। पर क्या इसका आउटलुक इतना ब्राइट है कि ये 55% रिटर्न दे सकता है सिर्फ 11 दिनों में? आइए हम जानें इसके बारे में। तो आज अगर अभी दिन का आप मंडे का प्राइस देखें तो बाईस रुपए छह पैसे पे ये 52 वीक हाई है। ये सिर्फ बीएसई में लिस्टेड है, एनएससी में लिस्टेड भी नहीं है और ये एक वॉल्यूम शोकर भी है, 50,000 का वॉल्यूम इसमें ट्रेड हुआ है। हम आपको अपनी सलाह देंगे, सब्सिक्वेंट चैनल पे आप बने रहिए ताकि आपको बता सके क्या करना है। दोस्तों अगर वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो प्लीज एक बार लाइक बटन जरूर दबाइएगा।
अब हम बात करते हैं इसके वीकली चार्ट की। अगर वीकली चार्ट पे देखा जाए तो एक अच्छा पैटर्न बन रहा है, हायर हाइज बनाता जा रहा है और हायर लोज बनते जा रहे हैं इस चार्ट पर। पर हमें कुछ खतरे की घंटी भी नजर आ रही है, हम उसको आगे बताएंगे जब हम डेली चार्ट पर एनालिसिस करेंगे। हमारे साथ बने रहिए। पहले आप देखिए राइट साइड में जो ब्लू बॉक्स बना है, जी हाँ, ये हमने तब से रिकमेंड किया था और उसके बाद से चौदह रुपए से ये अब बाईस रुपया छह पैसे पे चल रहा है। बहुत जल्दी इसने ग्यारह दिनों में बहुत तेज रफ्तार पकड़ी है। इसका आगे क्या कर सकते हैं, अब पहले आप इसको वॉल्यूम को समझिए। यहाँ पे जो हमने आपको वॉल्यूम दिखाया है, प्राइस के इंक्रीज होने के बाद देखिए उसके साथ कोरिलेट कीजिए इसको। यहाँ पे आप चीजों को समझिए तो आपको अच्छा लगेगा। पहले सेक्शन में वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा था, उसने रिट्रेसमेंट किया, फर्स्ट किस किया, तब भी वहां पे वॉल्यूम था, हमने वहां पे रिकमेंड किया था और हमारा Target प्राइस उस टाइम पे जब हमने रिकमेंड किया था बीस रुपए था। हमने फिफ्टी परसेंट क्वांटिटी अपने बीस रुपए पे एग्जिट कर ली थी और हमने यही सलाह अपने दर्शकों को दी थी कि आप भी एग्जिट कर लीजिए। अब आगे चलकर समझते हैं इसका आगे का गेम। अब हम डेली चार्ट पर अगर देखें इसको तो बीस रुपए का हमने Target बताया था आपको इसका, क्योंकि इसका इक्कीस रुपए के आसपास इसका हाई था प्रीवियस हाई, जिसको इतने वॉल्यूम से नहीं तोड़ा है। इसने तोड़ा जरूर है पर वॉल्यूम नहीं है। आप वॉल्यूम का गेम समझिए अब जरा। अगर मैं आपको सबसे पहले इस चार्ट के बारे में बताऊं तो यहाँ पे वॉल्यूम सबसे ज्यादा था तो लोगों ने बाय करना शुरू किया। इसके बाद दूसरा चार्ट देखिए, दूसरे चार्ट में इन्होंने यहाँ पे वॉल्यूम इंक्रीज किया और इसके चलते हुए क्या हुआ कि वॉल्यूम भी इंक्रीज हुआ और प्राइस भी डिक्रीज हुआ इसका, तो लोगों को थोड़ा खतरा लगा। उसके बाद में इन्होंने वॉल्यूम भी, भी इंक्रीज हुआ और थोड़ा प्राइस भी इंक्रीज हुआ, जो कि रिलेटिवली अच्छी न्यूज मानी सकती है। पर अब यहाँ पे इस ग्रीन सर्कल को देखिए जरा, अच्छे से समझने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ पे इसने एक जोन बनाया जिसमें उसने कंसोलिडेट किया और वॉल्यूम भी रीजनेबल डिसेंट वॉल्यूम था। यहाँ पे हमने अपने दोस्त दर्शकों को सलाह की थी कि आप चौदह रुपए पच्चीस पैसे पर इसको बाय कर सकते हैं, क्योंकि न्यूज बेस्ड इंफॉर्मेशन है, तो आपका Target भी हमें बहुत छोटा देना था, जो हमने बीस रुपए का Target दिया बेस्ड ऑन टेक्निकल एनालिसिस। इसके चलते हुए अब ये Target पहुंच चुका है। हमारी आपको सलाह, अगर आपने अपनी आधी क्वांटिटी अभी भी नहीं बेची है तो प्लीज आज ही बेच दीजिए, ताकि आपको अगर ये किसी वजह से लोअर सर्किट में फंस गया तो आपको बेचने की उम्मीद भी नहीं रह पाएगी, आप उसको नहीं बेच पाएंगे। हमने अपनी पूरी पोजीशंस कवर करने की कोशिश की है, हमने 75 पोजीशन अभी कवर कर ली है, 25 पोजीशन हमने कैरी फॉरवर्ड की है कल के लिए भी। तो हमने अपनी 50% क्वांटिटी बीस रुपए पे एग्जिट कर दी थी, रिमेनिंग 25% आज हमने एग्जिट कर दी है और अब हमारी जो क्वांटिटी बची रहेगी वो हम बताएंगे कब करेंगे। आप चैनल पर बने रहिएगा। Please consult your financial advisor before investing and trading. हमारा Target अगर आपको देखना था तो हमने पहले बता दिया था बीस रुपए का Target है। अगर आप इसको होल्ड करना चाहते हैं तो हम ये सलाह नहीं देंगे कि ये पच्चीस रुपए से ज्यादा जाएगा। आप इसको समझ के रखिए, ये एक न्यूज बेस्ड है, इसकी फंडामेंटल कोई चेंज नहीं हुई है कि ये पचपन प्रतिशत रिटर्न दे दे ग्यारह दिनों में।
इसके चलते हुए आप इसमें से जितनी जल्दी हो सके एग्जिट कर लीजिए दोस्तों, वरना ये लोअर सर्किट की तरह से जैसे मेरा आलोक का वीडियो चल रहा है, आप उसको देख सकते हैं। उसी हिसाब से मैंने ओमेक्सी के बारे में वीडियो बनाया था, वो भी आप देख सकते हैं। तो ये पोजीशन ऐसी ना हो कि आपको ओमेक्सी की तरह से इसमें खतरा हो जाए। तो मेरी सलाह ये रहेगी कि आप चाहें तो पूरी क्वांटिटी निकाल सकते हैं, आप चाहें तो एटलीस्ट आधी क्वांटिटी इस स्टॉक से एग्जिट कर सकते हैं। वीडियो पर देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।